नमस्कार, खबरों का पंचनामा देख रहे हैं आप। मैं हूं आपके साथ पूजा। हम लेकर आए हैं देश और दुनिया की पांच बड़ी खबरें, जिस पे चर्चा के लिए मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. Doctor साहब, बहुत बहुत स्वागत है आप।
धन्यवाद।
सबसे पहले नजर हेडलाइंस पर। देश के टॉप गेमर्स के साथ पीएम मोदी ने की मुलाकात। मुलाकात का पूरा वीडियो आया सामने। गेमिंग वर्ल्ड को लेकर चुनौतियों पर की चर्चा, खुद भी खेला गेम। बीजेपी का संकल्प पत्र कल होगा जारी। जेपी नड्डा, अमित शाह के साथ पीएम मोदी भी होंगे शामिल। तो वहीं इंडिया ब्लॉक के अलग अलग मैनिफेस्टो पर अनुराग ठाकुर ने किया कड़ा प्रहार। sanjay singh का बड़ा आरोप, प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा arvind kejriwal को तिहाड़ जेल में किया जा रहा है टॉर्चर। केजरीवाल के साथ नहीं होने दी गई पत्नी सुनीता केजरीवाल की face to face meeting. Rameshwaram cafe blast मामले में कोर्ट ने आरोपियों को 10 दिन के एनआईए रिमांड पर भेजा। बीजेपी ने ममता बनर्जी को घेरा, कहा बंगाल बना आतंकियों का गढ़। Israel पर कभी भी हमला कर सकता है ईरान, अमेरिका का बड़ा दावा। भारत के विदेश मंत्रालय ने जारी की advisory. खबरों की शुरुआत में सबसे पहले बात पीएम मोदी और देश के टॉप गेमिंग क्रिएटर्स के बीच हुई अहम मुलाकात की। 11 अप्रैल को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और देश के सात युवा और चर्चित ऑनलाइन गेमर्स के बीच में अहम मुलाकात हुई थी, जिसका पूरा वीडियो आज रिलीज किया गया। वीडियो में पीएम मोदी और युवाओं के बीच दिलचस्प बातचीत देखी जा सकती है। वीडियो में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने गेमिंग इंडस्ट्री के इन्फ्लुएंसर्स और ई स्पोर्ट्स एथलीट्स और कंटेंट क्रिएटर्स से इंडस्ट्री के भविष्य और चुनौतियों के बारे में चर्चा की। पीएम मोदी की खुशमिजाज अंदाज और चीजों की जानकारी से प्रभावित होकर गेमर्स ने उन्हें नमो ओपी के नाम से नवाजा। यहाँ ओपी का मतलब है ओवर पावर्ड, यानी एक ऐसा शख्स जो बहुत ताकतवर है। गेमर्स ने न सिर्फ पीएम मोदी से मुलाकात की बल्कि उनके साथ गेम्स भी खेला। कुछ राउंड गेम्स खेलने के बाद पीएम मोदी ने हंसते हुए कहा, भगवान करे मुझे इसकी आदत ना लग जाए। जब से इसका वीडियो सामने आया है लोगों को खूब पसंद आ रहा है। कितने अच्छे से पीएम मोदी इन सबसे बातचीत कर रहे हैं।
देखिए, चुनाव का समय है, इसलिए इसके ऊपर पॉलिटिकल दृष्टि डालना जरूरी है। और आप देखिए क्या डिफरेंस है। राहुल गांधी को कांग्रेस पार्टी और लेफ्ट लिबरल कबाल जो है, एक युवा फॉरवर्ड थिंकिंग इमेज बनाने की कोशिश करते करते बाल सफेद हो गए सबके।
प्रधानमंत्री मोदी के साथ ये नए लड़के बच्चे, नई टेक्नोलॉजी, उसके साथ वो बातचीत कर रहे हैं ऐसा सहज तरीके से। एक प्रधानमंत्री ऐसा जो भविष्य के जनरेशन के साथ इस तरह से इंटरेक्ट कर रहा है, वो गेमिंग की दुनिया में। और बच्चों ने क्या कहा कि लग ही नहीं रहा था कि पहली बार ये खेल रहे हैं, सारी चीजों से वो वाकिफ। और दूसरी तरफ जो अपने आप को युवा बता रहे हैं वो कास्ट सेंसस करवाएंगे, हैं? तो ये तो प्रधानमंत्री मोदी ने ऐसा झटका दिया है, इसको कहते हैं साइकोलॉजिकल वॉरफेयर। युवाओं के अंदर प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी छाप बना ली। एक तरफ राहुल गांधी हैं, तमाम विपक्ष पार्टियां उसके लीडर्स हैं, चाहे युवाओं में आप जिन आप गिन लें, चाहे वो आदित्य ठाकरे हो, चाहे वो अखिलेश यादव हो, तेजस्वी यादव हो, केजरीवाल हो, ये सब प्रधानमंत्री मोदी के सामने बूढ़े और बड़े ही बैकवर्ड लग रहे हैं, दिख रहा है। और यही फर्क है प्रधानमंत्री मोदी और बाकी राजनीतिज्ञों में।
बिल्कुल। अब बात चुनाव को लेकर बीजेपी की तरफ से आई बड़ी अपडेट की। लोकसभा चुनाव के लिए बीजेपी कल अपना घोषणा पत्र जारी कर सकती है। बीजेपी अपने घोषणा पत्र को संकल्प पत्र नाम से जारी करती है। खबरों के मुताबिक पीएम मोदी कल सुबह नौ बजे दिल्ली में बीजेपी मुख्यालय में पार्टी का मैनिफेस्टो जारी करेंगे। इस मौके पर बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा, गृह मंत्री अमित शाह, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत कई बड़े नेता मौजूद रहेंगे। तो वहीं आज आरजेडी का भी घोषणा पत्र सामने आया। अनुराग ठाकुर ने इंडिया ब्लॉक और उसके सहयोगी दलों पर निशाना साधा है। उन्होंने कहा है कि ये कैसा गठबंधन है जहां घोषणा पत्र टुकड़ों में जारी किया जा रहा है। ये टुकड़े टुकड़े गैंग का गठबंधन है, इस वजह से इनका घोषणा पत्र भी टुकड़ों में आ रहा है। कल बीजेपी अपना मैनिफेस्टो जारी करेगी, किन किन मुद्दों का ध्यान रखा जा सकता है?
देखिए, संकल्प पत्र इन्होंने नाम दिया है और प्रधानमंत्री मोदी के बारे में एक तो कहना पड़ेगा कि मैनिफेस्टो में जो ये कुछ डालते हैं उसके लिए कुछ न कुछ तो जरूर मेहनत करते हैं। आर्टिकल 370 हो, राम मंदिर हो, यूसीसी हो, हर चीज में आपको प्रोग्रेस नजर आता है। प्रधानमंत्री मोदी ने 27 लोगों की टीम बनाई जो मैनिफेस्टो के अंदर वो काम कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले आपको याद होगा प्रधानमंत्री मोदी ने हर मंत्री से, हर मंत्रालय से अगले 5 साल का प्लान और 100 दिन में हम क्या-क्या कर पाएंगे सरकार बनने के बाद, उसकी पूरी रिपोर्ट मांगी थी।
तो जो जानकारी आ रही है वो जानकारी इस तरीके से है कि मैनिफेस्टो पहली बार अनोखा इसलिए भी होगा कि पहले 100 दिन में ये सरकार क्या करेगी और 5 सालों में क्या करेगी। और प्रधानमंत्री मोदी तो पहले से ही ढिंढोरा पीट रहे कि अब तक 10 सालों में जो हमने किया वो तो मात्र ट्रेलर है, अगले 5 साल में बिजली की गति से देश को विकास के रास्ते पर लेकर के जाएंगे। तो बड़ी उम्मीद के साथ, लेकिन एक गड़बड़ी प्रधानमंत्री मोदी कर देते हैं, 9 बजे सवेरे पत्रकारों को सोने नहीं देंगे लगता है, संडे है, इसका तो ख्याल कर लिया होता।
<laughs> जी, अगली खबर में बात आम आदमी पार्टी की। केजरीवाल की गिरफ्तारी पर आम आदमी पार्टी हर दिन नए नए पैतरे अपनाती है, अनर्गल आरोप लगाती है। आज एक बार फिर से नया ड्रामा आम आदमी पार्टी की तरफ से किया गया। sanjay singh ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर तिहाड़ जेल प्रशासन पर arvind kejriwal के साथ अमानवीय व्यवहार करने का आरोप लगाया है। उन्होंने कहा है कि केजरीवाल को जेल के अंदर टॉर्चर किया जा रहा है। सुनीता केजरीवाल को तिहाड़ जेल में arvind kejriwal के साथ आमने सामने की मुलाकात नहीं करने दी गई। जेल अधिकारियों ने उन्हें खिड़की के जरिए केजरीवाल से मिलने की इजाजत दी। sanjay singh ने कहा कि तिहाड़ जेल प्रशासन बीजेपी के दबाव में काम कर रहा है। ये sanjay singh किस तरह का अनर्गल आरोप लगा रहे हैं?
देखिए 15 तारीख को सुनवाई होनी है, उसके पहले रोना धोना चालू। कभी आतिशी आके कहती है वेट कम हो गया तो ब्लड प्रेशर बढ़ गया तो शुगर डाउन हो गया, अब कह रहे हैं भाई टॉर्चर किया जा रहा है, क्या करें वहां पे। आपको आदत लग गई है शीश महल की, कंपनी गार्डन बना दें सुनीता भाभी से मिलने के लिए। हाँ, जो नियम कानून है उस नियम कानून से जेल चलेगा क्या आपके लिए कोई स्पेशल व्यवस्था किया जाएगा? हर चीज में आपको स्पेशल व्यवस्था चाहिए, अजीबोगरीब स्थिति है। दिक्कत क्या है कि जो मिलने जुलने की जो पूरी व्यवस्था है वो जेल मैनुअल के हिसाब से चलती है। और ये शिकायत आप जो कर रहे हो कि जेल के अंदर बड़ी प्रताड़ना प्रताड़ना की जा रही है, तो भाई जेल तो आपके अधिकार क्षेत्र में है। दिल्ली के तमाम जेल के ऊपर दिल्ली सरकार का अधिकार है, तो कौन है तुम्हारा जेल मंत्री? उसको अकाउंटेबल ठहराओ कि अपने ही मुख्यमंत्री को टॉर्चर होने दे रहा है। समस्या क्या है? ये लोग अपनी ही गलती की वजह से और अपनी ही उसको कह सकते हैं चालबाजी के चक्कर में ये हर जगह फंसते हैं। पहले छूट दिया था अधिकारियों ने, क्या कर दिया था? जेल मंत्री, तिहाड़ का मंत्री, तिहाड़ के अंदर बंद सत्येंद्र जैन करवाने लगा मालिश। बताइए, इन्वेस्टिगेशन बैठा, सस्पेंड हुए लोग।
तो अब कोई अधिकारी अपनी नौकरी पे खेल के आपको स्पेशल सुविधा तो देगा नहीं, जो कानून होगा उसको फॉलो करेगा। तो कानून तो यही कहता है दो आदमी मिल सकते हैं आधे आधे घंटे के लिए, तो जो जहां बाकी कैदी मिलते हैं आपके लिए कोई अलग व्यवस्था तो होगी नहीं। लेकिन ये इनको स्पेशल ट्रीटमेंट चाहिए हर चीज में, तो sanjay singh जो है वो चीख चीख के जो है अनर्गल प्रलाप कर रहा है। भाई जेल गया है, कोई वहां पे सेलिब्रेशन, कोई फाइव स्टार होटल नहीं कि आपके लिए हर चीज की सुविधाएं दी जाए।
जी, अब बात rameshwaram cafe blast की। बेंगलुरु के rameshwaram cafe blast के दोनों आरोपियों की बेंगलुरु की स्पेशल एनआईए कोर्ट में आज पेशी हुई, जहां से दोनों को 10 दिन के पुलिस रिमांड पर भेज दिया गया। बीजेपी ममता सरकार को आतंकवादियों को संरक्षण देने का आरोप लगा रही है, तो ममता बनर्जी ने कहा है कि एनआईए दोनों को इसलिए गिरफ्तार कर पाई क्योंकि राज्य की पुलिस ने जल्द कार्रवाई की मांग की थी। 10 दिन के एनआईए रिमांड में तो भेज दिया गया, लेकिन राजनीति क्यों हो रही है?
देखिए, ये ममता बनर्जी जो कह रही है कि राज्य की पुलिस ने, राज्य की पुलिस ने पकड़ा है उसको, ये एनआईए की टीम ने पकड़ा है। अजीब कहानी है। आज तक मुर्शिदाबाद हो और जहां जहां इस तरह के इलीगल काम का जो डेन है, बंगाल की पुलिस ने कितने को पकड़ा है? एनआईए की टीम पे आप हमला कर देते हो तो क्या मैसेज जाता है आतंकवादियों को कि जब एनआईए की टीम आप ऑपरेट नहीं कर सकती है बंगाल में, एनआईए की टीम को वहां की लोकल पुलिस कोई मदद नहीं करती है, इसीलिए तो बेंगलोर से किया, वो आ गया बंगाल में, उसको लगता है सेफ हेवन है। और ये चिंता इसलिए ज्यादा है क्योंकि जो लोग पकड़े जा रहे हैं इस ब्लास्ट में, उनका इंटरनेशनल कनेक्शन निकल रहा है। मतलब हम लोग यहां सेकुलरिज्म का माला जपते रहेंगे, लेकिन इंटरनेशनल टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस यहां पे स्लीपर सेल्स बना रहे हैं। वो तो धन्यवाद दीजिए कि यहां की एजेंसियां अलर्ट है। जब से मोदी सरकार आई है आतंकवाद के ऊपर बहुत कंट्रोल हुआ है। याद कीजिए कांग्रेस की रिजीम को, जब हर महीने हर कुछ दिन के बाद कहीं न कहीं बम धमाके हो जाते थे, तो कभी चंडीगढ़ में, तो कभी दिल्ली में, तो कभी जयपुर में, तो कभी अहमदाबाद में, तो कभी भोपाल में, तो कभी वाराणसी में, तो कभी आप हर जगह, साउथ इंडिया भी नहीं बचा था। तो हर सरकार को इसके ऊपर ये नेशनल सिक्योरिटी का मसला है, तो चाहे ममता हो चाहे केजरीवाल हो, वोट बैंक की राजनीति को दरकिनार करके for God sake national security के मसले में तो कम से कम पॉलिटिकल पार्टीज को एक होना चाहिए।
जी चलिए बात करते हैं आज की आखिरी खबर की। ईरान और इजराइल के बीच में युद्ध के बादल मंडरा रहे हैं। अमेरिका की खुफिया एजेंसियों ने दावा किया है कि ईरान अपनी मिसाइलों और विस्फोटक से लैस ड्रोन को हमले के लिए तैयार कर रहा है। वहीं ईरानी खतरे को देखते हुए अमेरिका ने अपने युद्धपोतों को भी खाड़ी देशों में अलर्ट कर दिया। इस बीच इजराइल ने भी पूरे देश में अलर्ट जारी कर दिया है। इस युद्ध के खतरे को देखते हुए भारत ने भी ईरान और इजराइल में रह रहे या वहां काम कर रहे अपने नागरिकों को अलर्ट कर दिया है और इन दोनों ही देशों ने advisory जारी कर दी है। ईरान और इजराइल के बीच में युद्ध के पीछे की वजह क्या बताई जा रही है?
देखिए, कोई ये नया विवाद नहीं, बहुत पुराना विवाद है, चलते चला आ रहा है। इजराइल बीच में बीच में कुछ न कुछ एक्शंस भी लेते रहते और ईरान इजराइल के ऊपर हमला करके वो अपने आप को इस्लामिक मुल्क का एक लीडर, क्योंकि ये ईरान और इजराइल के बीच झगड़ा हुआ तो ये सिर्फ दो देशों के बीच का झगड़ा नहीं बचेगा, कई सारे इस्लामिक मुल्क भी इसमें शामिल हो जाएंगे। यही ईरान का पर्पस है। लेकिन हिंदुस्तान के लिए, हिंदुस्तान के लिए दुविधा ये है, दोनों ही हमारे दोस्त मुल्क हैं। हिंदुस्तान इसलिए ईरान से अपने लोगों को बाहर आने के लिए कह रहा है, वहां advisory जारी की गई कि वहां ना जाएं। I hope कि युद्ध जैसी स्थिति ना बने, क्योंकि कुछ जो खबरें आ रही है वो डिस्टर्बिंग है। लेकिन इस तरह से पहले भी ईरान और इजराइल के बीच कि अब युद्ध होने वाला है, अब युद्ध होने वाला है, इस तरह की खबरें आती रही हैं, लेकिन कभी चीज़ें एस्केलेट नहीं की हैं। I hope दो दिन तीन दिन के बाद ये खबर भी जो है वैसे ही साबित हो। थोड़ा सा दोनों देशों के बीच जो एस्केलेशन जो चल रहा है, वॉर वर्ड्स जो चल रहा है, वो थोड़ा डाउन हो।
बिल्कुल, बहुत बहुत धन्यवाद बातचीत के लिए।
धन्यवाद।
खबरों का पंचनामा में आज के लिए फिलहाल इतना ही। देश विदेश की बाकी खबरें और उनके सटीक एनालिसिस के लिए देखते रहिए capital TV. हमें लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।